क्या आपके बालों का झड़ना बंद नहीं हो रहा है? आपके बालों में गंजापन आ रहा है? जब आप कोम करते हैं तो बाल बहुत ही ज़्यादा टूटते और उलझते हैं। तो आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ दो रेमेडी जिससे आपके बालों का झड़ना बिल्कुल ही बंद हो जाएगा और आपके बालों की रुकी हुई ग्रोथ फिर से होने लगेगी। आप यकीन मानिए, अगर आप इस दोनों ही रेमेडी का यूज करते हैं तो आपके बालों की लंबाई इतनी बढ़ेगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। आपके बालों में वॉल्यूम आएगा, आपके बाल लंबे घने मजबूत होंगे। आप अगर एक महीने तक लगातार इस रेमेडी का यूज कर लेते हैं तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, आपके बालों की लंबाई इतनी बढ़ेगी कि आप खुद हमें कमेंट में thank you कहेंगे कि आपके बालों से जुड़ी सभी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें जिससे आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी तरीके से जानकारी हो सके। तो हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी, मेरे चैनल Laxmi's kitchen magic में आप सबका स्वागत है। वीडियो अगर थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स आपको लेना है अनियन यानी कि प्याज। तो फ्रेंड्स प्याज आपको गहरे कलर का लेना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो आप देख सकते हैं मैंने मीडियम साइज का प्याज लिया है और एक इससे छोटे साइज का भी प्याज आता है, अगर वो आपके पास है और गहरे कलर का है तो फ्रेंड्स वो बहुत ही अच्छा होता है हमारे बालों के लिए, क्योंकि उसमें सल्फ़र की मात्रा बहुत ही ज़्यादा होती है। अगर सबसे छोटा प्याज नहीं है तो आप इस तरह से भी मीडियम साइज का प्याज ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है कि आपको वाइट कलर का प्याज बिल्कुल भी नहीं लेना है, वो हमारे बालों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। प्याज के रस में सल्फर की मात्रा बहुत ही ज़्यादा होती है, जो नए बाल उगाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, बालों की झड़ने की समस्या को ख़त्म करता है और बालों की ग्रोथ को बहुत ही ज़्यादा फास्ट कर देता है। तो इस तरह से आपको प्याज को छील लेने हैं और इसे एक बाउल में रख देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको लेना है जिंजर यानी कि अदरक। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ढेर सारा जिंजर लिया है, तो इतना सारा जिंजर लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक टुकड़ा ही काफ़ी होता है। और फ्रेंड्स अदरक एक स्पाइस होता है और ये फ्रेंड्स सभी को सूट नहीं करता है। तो जब भी आप अदरक का जूस अपने बालों में लगाते हैं तो आप पेस्ट टेस्ट ज़रूर कर लें। अदरक का रस लगाने से अगर आपको बहुत ही ज़्यादा खुजली होने लगती है या फिर जलन होने लगती है तो आप अदरक को स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये सबके साथ नहीं होता है क्योंकि फ्रेंड्स जिसकी स्किन और स्कैल्प बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं उन्हीं के साथ ये प्रॉब्लम होती है। तो आप एक बार इसे लगाने से पहले पेस्ट ज़रूर कर लें। तो इस तरह से देखिए हम अदरक को छील लेते हैं, इसका छिलका हटा लेते हैं। अदरक में जिंक मैग्नीशियम प्रचुर मात्रा में होता है, जो नए बाल उगाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, बालों को झड़ने से रोकता है, डंडफ की समस्या को जड़ से ख़त्म करता है। फ्रेंड्स इसमें एंटी फंगल, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाया जाता है, जो हमारे स्कैल्प को संक्रमण से बचाव करता है, जिससे हमारे स्कैल्प हेल्दी रहते हैं और हमारे बालों की ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा फास्ट होती है। तो इस तरह से आपको अदरक को ग्रेट कर लेना है।
आप इसे चाहे तो मिक्सी के जार में डाल करके इसका पेस्ट बना करके भी इसका जूस निकाल सकते हैं। तो इसको दबा दबा करके इसके अंदर जितना भी जूस है सारा हम निकाल देंगे। और ये जूस फ्रेंड्स हमारे बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो देखिए फ्रेंड्स, ढेर सारा जूस निकल गया है और डायरेक्ट कभी भी अदरक का जूस स्केल पर ना लगाएं, इससे बाल झड़ना बंद होने की जगह पे और भी ज़्यादा बाल झड़ने शुरू हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पर मैंने लिया है अनियन और इसे हम रफली काट लेते हैं। और आप हमें ये भी बताएं कि आप मेरी वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि हम भी आपका दिल से धन्यवाद कर सकें। और फ्रेंड्स, प्याज हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। प्याज का रस लगाने से बालों की ग्रोथ फास्ट होती है, बालों की झड़ने की समस्या खत्म होती है, पतले बाल मोटे व घने होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको प्याज का रस सूट नहीं करता है तो मैं आगे आपको बता दूंगी किस तरह से आपको प्याज का रस यूज करना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स मिक्सी के जार में डाल करके मैंने इसका पेस्ट बना लिया है और इसका जितना भी जूस है सारा हम दबा दबा करके निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने जूस निकाल लिया है और यहीं से ही वीडियो को स्किप करने की गलती बिल्कुल भी नहीं करिएगा, क्योंकि वीडियो को अगर स्किप कर देते हैं, अगर इसे लगाने का आपको सही तरीका पता नहीं होगा तो ये आपके बालों को फ़ायदा करने की जगह पर और भी ज़्यादा नुकसान कर देगा। तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखें और इसे लगाने का सही तरीका क्या है ये आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको दो रेमेडी शेयर कर रही हूँ। और फ्रेंड्स, कभी भी डायरेक्ट अनियन जूस को भी स्कैल्प पर नहीं लगाया जाता है, क्योंकि ये स्पाइस होता है और सभी को ये सूट नहीं करता है। तो अब आपको करना क्या है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने अनियन जूस ले लिया है, तो सारा ही ले लिया है और इसमें हम अदरक का जूस ऐड करेंगे। तो एक बड़ा चम्मच हम इसमें अदरक जूस मिला देंगे और दो चम्मच फ्रेंड्स यहाँ पर अनियन जूस है तो आपको एक चम्मच ही यहाँ पे अदरक जूस ऐड करना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि दोनों ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का हो जाता है। अगर डायरेक्ट आपको अनियन या फिर अदरक का जूस सूट नहीं करता है तो आप क्या करें फ्रेंड्स, आप इसको डाइल्यूट कर दें। डाइल्यूट करने से क्या होगा, ये किसी के भी स्केल पर अच्छे से सेट हो जाता है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसके बाद हम इसमें ऑयल मिक्स करेंगे। तो इसमें हम डाल रहे हैं ऑलिव ऑयल। अगर फ्रेंड्स आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप यहाँ पर कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। ऑयल इसमें क्यों डालना है, क्योंकि स्कैल्प को नमी प्रदान करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप कोई भी स्पाइस लगाते हैं तो इससे हमारे स्कैल्प बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं और इससे डैंड्रफ की समस्या होने लगती है। तो इसलिए, और फ्रेंड्स सभी को इतना टाइम नहीं होता है कि अपने बालों में ऑयल लगाएं, तो ये सबसे अच्छा तरीका है। इस तरह से भी आप अपने बालों में ऑयल लगा सकते हैं।
अब यहाँ आपको लेना है एक स्प्रे बॉटल। अगर स्प्रे बॉटल नहीं है तो कॉटन की सहायता से आपको लगाना है और इसे रात में बिल्कुल भी नहीं लगाना है। और फ्रेंड्स, इसे लगाना कैसे है तो जब भी आप नहाने जाते हैं उसे दो घंटा पहले बालों की जड़ों में लगाना है, पाँच मिनट का मसाज देना है। बालों में नहीं लगाएं, नहीं तो बालों में ड्राइनेस आ सकती है, बाल फ्रीजी हो सकते हैं। उसके बाद आप हर्बल शैम्पू से बालों को वॉश कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको दूसरी रेमेडी बता देती हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है अदरक का जूस और इसमें हम डालेंगे कोकोनट ऑयल। तो यहाँ पर दो चम्मच आपको कोकोनट ऑयल इसमें मिक्स कर देना है। फ्रेंड्स, इस रेमेडी को आप तुरंत बना करके तुरंत ही लगाएं, इसे आप स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। तो यहाँ पर दो चम्मच मैंने डाल दिया है और इसे बहुत ही अच्छे से आपको मिक्स करना है। देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये ऑयल में मिक्स हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे विटामिन ई की कैप्सूल। ये फ्रेंड्स इजीली आपको मार्केट में मिल जाएगा और ये हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। विटामिन ई के कमी से हमारे बाल झड़ते हैं, बालों की ग्रोथ रुक जाती है। तो एक विटामिन ई का पूरा ही ऑयल इसमें मिक्स कर देना है। और इसे लगाना कैसे है ये मैं आपको बता देती हूँ। तो अगर आप इसके बेहतर रिजल्ट चाहते हैं तो आप इसे रात में लगाएं। आपको कैसे लगाना है फ्रेंड्स, कॉटन की सहायता से आपको आगे से लगाना है, जहाँ से बाल बिल्कुल झड़ चुके हैं, बिल्कुल ही बाल गायब हो चुके हैं, आपको आगे से लगाना है। पाँच मिनट का मसाज देना है जिससे ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव हो सके और इससे बालों की ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाए। आप देखेंगे कुछ ही दिन के इस्तेमाल से बेबी हेयर्स आने शुरू हो जाएंगे।
इसका इस्तेमाल आपको वीक में दो बार करना है। अनियन जूस भी आप वीक में दो बार ही लगा सकते हैं। एक महीने तक लगातार आपको यूज करना है। आप देखेंगे आपके बालों से जुड़ी जितनी भी समस्या होगी बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी।
आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करें फ्रेंड्स, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलने वाला है। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताएं। वीडियो अगर थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर कर दें। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।